आप सभी का बहुत बहुत जोगत है आपके अपने यूट्यूब चैनल गुड मॉर्निंग एससी में आज का हमारा सेशन है कॉमन सेंटेंसिज जो की रोज जाना की इंग्लिश में बोले जाते हैं और हमें इनका हिंदी मिनिंग कभी कभी याद नहीं रहता तो इसमें आज हम हलो इसका मतलब होता है नमस्ते या नमस्कार है इसका मतलब होता है बचाओ या मदद करो गाट इट इसका मतलब होता है समझे के नहीं आयम ओके मैं ठीक हूं कमीन इसका मतलब होता है अंदर आजाओ गेट आउट इसका मतलब होता है बहार निकल जाओ अब बहुत से बार होता है कि हम भूल जाते हैं कि इसका हिंदी मिनिंग क्या है Go away, चले जाओ Goodbye, इसका मतलब होता है ठीक है चलते हैं या फिर इसका मतलब रात की नमस्ते या जो भी कह सकते हैं Welcome, आपका स्वागत है या स्वागतम Have fun, मजे करो बहुत से बार Welcome का मतलब भी बूल जाते हैं I forget, इसका मतलब होता है मैं भूल गया I will pay, इसका मतलब होता है मैं पैसे दूँगा अब बहुत से बार हम लोग पैसे देते हैं और हिंदी में बोल देते हैं मैं पैसे दूँगा I am fine, मैं ठीक हूँ इसका मतलब होता है इसका मतलब होता है पंची उड़ते हैं एक्स्क्यूज मी माफ कीजिए आप किसी को बोलते हैं एक्स्क्यूज मी और आपको मतलब यह नहीं पता है इसका मतलब है खेद की बात है लेकिन वैसा ही है I laughed मैं हसा या निके मुझे हसी आई एक ही बात है I am bored मैं bored हो रहा हूं I am broke मैं टूट गया हूं जो कोई अंदर से टूट जाता हूं यही बोलता है I am tired मैं थक गया हूं जब आप सफर करके घर जाते हैं तो थक जाते हैं who knows कौन कौन जानता है या कौन जानता है एक ही बात है birds sing पंच्छी गाते हैं come on in अंदर आ जाओ अगर किसी को बुलाना हो घर के अंदर और वहारी खड़ा रहे तो इंग्रिश में भी बोल सकते हैं don't move hello मत fire burns आग जलाती है follow him उसका पीछा करो I am tired मैं ठेक गया हूँ I can swim मैं तैर सकता हूँ can I meet him क्या मैं उससे मिल सकता हूँ बहुत जिवा हम किसी को ओफिस में जाके खड़े हो जाते हैं और पूछते हैं के वो है के नहीं और हम उससे मिल सकते हैं के नहीं इंग्लिश में बोल सकते हैं I will try मैं कोशिश करूंगा I am coming मैं आ रहा हूँ बहुत सी बाद पूछता है कि तुम आ रहे हो कर नहीं आ रहे हो इंग्लिश में पूछे तो बता सकते हैं I am hungry मैं मुझे भूक लगी है let him in उसे अंदर आने दो let me out मुझे बाहर जाने दो once again एक बार फिर once again बार बार आप लोगों ने सुना हुआ तो once again एक बार फिर से thank you for watching अगर आप लोगों को वीडियो अच्छी लगी हो तो comment box में जरूर लिखें और like करें अपने दोस्तों में share करें और इस video में कराएंगे सभी common sentences की PDF के लिए join करें हमारा telegram channel और channel को subscribe करें